ओके दीपक विपक्ष की दिल की धड़कनें बढ़ी हैं क्या?
जी।
Congress की धड़कनें बढ़ी हैं क्या? अचानक से संसद का सत्र चार दिन का?
देखिए, संसद का सत्र बुला रहे हैं मोदी जी, स्वागत है, लेकिन संसद चलने देंगे, संसद चलाएंगे, ये बड़ा प्रश्न है। आपने देखा जो वास्तविक संसद सत्र था वो चला नहीं, सरकार ने चलने नहीं दिया, तो अब क्या मजबूरी है?
कुछ तो बड़ा करेंगे, वरना ऐसे बुलाते नहीं विशेष सत्र।
तो देखिए देखिए अभी भाजपा के प्रवक्ता ने कहा 20 दिन उधर, 3-4 दिन इधर, जिनको महीने की गिनती नहीं पता है वो संसद में क्या होने वाला है, मोदी जी क्या करने वाले, भाजपा के प्रवक्ता कैसे बताएंगे? मानक जी आज इकतीस आज इकतीस तारीख हो गई।
आपको क्या लग रहा है? अच्छा आप बताइए, आपको क्या लग रहा है, क्या हो सकता है इसमें, क्या बड़ा फैसला हो सकता है?
नहीं मैं गेस नहीं मैं मैं गेस नहीं करने वाला हूं कि क्या बड़ा फैसला होगा। संसद में चर्चा होगी, कोई दादागिरी नहीं हो सकती, कोई जबरदस्ती नहीं हो सकती। संसद में अगर चर्चा करेंगे, हम चर्चा के लिए तैयार हैं।
चर्चा नहीं हो सकता है, कोई बिल ले आए, कोई नया कानून लाने की प्रक्रिया शुरू कर दें,
बिल्कुल बिल्कुल, सरकार के अंदर क्या मंशा है वो तो वही बता पाएंगे। जब संसद के पटल पे आएगा हम वहां पे देखेंगे।
यूनिफॉर्म सिविल कोड आ गया तो
स्वागत करते हैं संसद में चर्चा करने के लिए, संसद में चर्चा के लिए तैयार हैं बिल्कुल।
स्वागत करेंगे। एक देश एक चुनाव अगर ये आ गया तो एक चुनाव, सारे चुनाव एक साथ,
संसद में चर्चा नहीं, नहीं, संसद में हम हर एक मुद्दे पे चर्चा करने के लिए तैयार हैं। हम सरकार हैं और हम विपक्ष हैं, ये हमारे अंदर सिर्फ कुर्सियों का खेल नहीं है। बात है कि देश के हित में क्या है, जनता के हित में क्या है, हम उस मुद्दे को उस हिसाब से फैसला करेंगे।
उस हिसाब से फैसला करेंगे। ओके वाजपेयी जी, Deepak Jha आप तैयार हैं? अगर जल्दी चुनाव होता है तो एक अटकल है, हो सकता है कि पार्लियामेंट सेशन इसीलिए बुलाया गया हो।
देखिए बिल्कुल, अगर चुनाव होता है तो हम सब तैयार हैं, पूरा देश तैयार है।
तैयार हैं दिसंबर में चुनाव के लिए?
इंडिया का संकल्प है इंडिया को आगे ले जाना है। चुनाव आएंगे, जब आएंगे तब आएंगे अपने वक्त पे, लेकिन इंडिया का संकल्प है, कोई विकल्प नहीं है। हम संकल्प है इंडिया का, और संकल्प ये है कि इंडिया को हम आगे ले जाएंगे। दो हज़ार सैंतालीस का सपना हम नहीं दिखाएंगे, हम 2024 का सपना दिखाएंगे।
पर अगर छह महीने जल्दी चुनाव हो जाए तो आपकी तैयारियां तो एकदम कैसे होंगी?
पहले भी क्या है, बीजेपी
अभी तो इंडिया गठबंधन में डॉक्यूमेंट देखा ना आपने, उसमें सीटों के बंटवारे पर कोई बात नहीं है, कन्वीनर पर कोई बात नहीं है,
देखिए देखिए वो सब हो जाएगा मानक जी। इंडिया शाइनिंग का नारा देने वालों ने क्या किया था याद है आपको? अटल बिहारी वाजपेयी जी ने छह महीने पहले चुनाव करवा लिए थे, क्या हश्र हुआ वो पूरे देश ने देखा। तो कहीं ना कहीं दिखाता है कि मोदी जी भयग्रस्त हो चुके हैं। और आप लोगों ने ही सर्वे दिखाया था तैंतालीस परसेंट और इकतालीस परसेंट, दो परसेंट सीटें पे मत जाइए, बहुत जल्दी दो परसेंट का आंकड़ा सात परसेंट पे बदल जाएगा और इंडिया गठबंधन आगे जीत जाएगा।
पर सीटें 300 पार थी,
क्योंकि आज
और अगर अगर उतना टाइम ही नहीं मिला तो दिसंबर तक कैसे करेंगे बताइए?
नहीं नहीं टाइम देखिए
अगस्त चला गया, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तीन महीने बचे।
सर साढ़े मानक जी साढ़े नौ सालों में जनता ने देख लिया कि किस तरीके से जनता की पेट पे लात मारा है। साढ़े नौ सालों में तीस लाख करोड़ काला उगाही किया है भाजपा सरकार ने, सिर्फ और सिर्फ ईंधन टैक्स पे लिया है। एक सौ पचासी परसेंट आपको घरेलू गैस पे सरकार ने कीमत बढ़ा दी है। तो जनता देख रही है, अब समय नहीं है।
वाजपेयी जी तीन महीने का समय है, तीन महीने का समय चुनाव की तैयारी के लिए काफी है क्या?